नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel one to one classes में। आज आप लोगों के लिए स्पेशली मैं क्लास ट्वेल्थ से एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर के कुछ बहुत इंपॉर्टेंट mcq लेके आऊं। चैप्टर का नाम है businessenvironment. ये वीडियो यूजफुल रहेगी उन लोगों के लिए जो तैयारी कर रहे हैं CUET Business Studies के लिए, तैयारी कर रहे हैं UPTGT Commerce के लिए, UPPGT Commerce के लिए, इसके अलावा केंद्रीय विद्यालय के एग्जाम और नवोदय विद्यालय के एग्जाम कॉमर्स के लिए दोस्तों। तो ये वीडियो बहुत यूजफुल होने वाली है दोस्तों आप लोगों के लिए। वीडियो हमारी बेस्ड होने वाली है businessenvironment के ऊपर। जनरली भी ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत ज्यादा बार आपको इससे रिलेटेड क्वेश्चन मिलते हैं एग्जाम में। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज के सफर को। सबसे पहला क्वेश्चन ऑलरेडी आपके सामने आ चुका है, जिस क्वेश्चन में आपको बताना है दोस्तों businessenvironment is the sum total of all the factors and forces to a business. देखिए ये सारे फैक्टर फोर्सेस क्या होते हैं बिजनेस के लिए? क्या ये सारे फैक्टर फोर्सेस इंटरनल होते हैं, मतलब अंदर के होते हैं, स्पेसिफिक होते हैं, मतलब सिर्फ कुछ चीजों को अफेक्ट करने वाले होते हैं, या एक्सटर्नल होते हैं? दोस्तों businessenvironment के सारे के सारे जितने भी फैक्टर्स होते हैं जो कि मेनली बिजनेस को अफेक्ट करके चलते हैं, वो फैक्टर एक्सटर्नल है। और एक्सटर्नल फैक्टर हमारे बियॉन्ड दी कंट्रोल भी हैं, जिनको संभाल पाना बहुत मुश्किल है। इंटरनल कंट्रोलेबल है क्योंकि वो अंदर के मुद्दे हैं, वो मेरी ऑर्गेनाइजेशन के इंटरनल मैटर्स हैं, मेरे एम्प्लॉय से रिलेटेड हो सकते हैं, वो मैं संभाल सकता हूँ। लेकिन एक्सटर्नल कॉम्पिटिटर से रिलेटेड हो सकते हैं जिनको संभालना थोड़ा सा मुश्किल है, काफी ज्यादा प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ती है एक्सटर्नल फोर्सेस को संभालने में, ये आप ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन हमारे सामने आ चुका है, which of the following best indicate the importance of businessenvironment. इनमें से कौन सा पॉइंट businessenvironment की इंपॉर्टेंस को इंडिकेट करता है सबसे अच्छे तरीके से? क्या businessenvironment अपॉर्चुनिटीज को आइडेंटिफाई करने के लिए होती हैं, ठीक है, क्या businessenvironment परफॉर्मेंस को इंप्रूव करने के लिए है, क्या businessenvironment रैपिड चेंजेस को या जो भी चेंजेस आ रहे हैं उनको एक्सेप्ट करने के लिए होती हैं, या सबकी सब? दोस्तों businessenvironment की ये सबकी सब इंपॉर्टेंस है, ये सारे के सारे हमारी businessenvironment की इंपॉर्टेंस है। businessenvironment आपको अपॉर्चुनिटीज आइडेंटिफाई करने में हेल्प करती है, businessenvironment आपकी परफॉर्मेंस को इंप्रूव कराती है अगर आप चेंज कर लें अपने आप को, और आपको चेंज कराने में भी हेल्प कौन करेगी? businessenvironment ही करने वाला है, कोई और हेल्प नहीं करेगा। आप ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों। सिंपल सा क्वेश्चन हमारे सामने, क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें आपको इंपॉर्टेंस ऑफ businessenvironment पहचाननी है। WhatsApp was the first application for mobile chat. Afterwards many other applications come, but still WhatsApp is the number one in mobile chat. देखो कोई भी चीज जब पहली बार करी जाएगी और उसके बाद वो हिट, ऑब्वियस ही बात है यार, कुछ नया करोगे तो हिट होने के चांसेस ज्यादा है। तो दोस्तों हमेशा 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 इंपॉर्टेंस की बात आए तो वो हमेशा आएगी। Helps to identify opportunities and getting the first mover advantage. जो भी कंपनी किसी भी नई चीज को पहली बार इंट्रोड्यूस करती है, लेकर आती है, उसके चलने के चांसेस, उसके ग्रोथ के चांसेस हमेशा ज्यादा होते हैं। तो कुछ नया करोगे तो आपकी ग्रोथ के चांसेस हमेशा ज्यादा रहेंगे, ये आप हमेशा ध्यान रख के चलिए दोस्तों।
Next question, question number 4, the court issue the order that for vehicles to be smokeless was most essential and that anyone violating this order shall have to pay a heavy fine. Identify the dimension. दोस्तों जहां पर भी कभी भी आपके सामने क्वेश्चन आए और कोर्ट जिक्र हो, ठीक है, कोर्ट का जिक्र हो, किसी एक्ट का जिक्र हो, ठीक है, ये चीजें आपकी कॉमन है। अगर ये किसी भी क्वेश्चन में मेंशन करी गई है तो हमेशा आपका आंसर जो है वो लीगल एनवायरनमेंट के फेवर में रहेगा दोस्तों। ये आप हमेशा ध्यान रख के चलना। लीगल एनवायरनमेंट आपकी कोर्ट से, ज्यूरिसडिक्शन के या एक्ट से डील करके चलता है। जो भी कोर्ट के द्वारा पास करेगी, चाहे वो सुप्रीम कोर्ट हो, हाई कोर्ट हो, किसी ने भी पास कराओ, तो ये हमेशा कोर्ट से डील करके चलेगा। जितने भी एक्ट होते हैं वो सारे कोर्ट ही पास करती है। हमेशा businessenvironment का डायमेंशन आपका लीगल एनवायरनमेंट आएगा जब भी कोर्ट का जिक्र होगा क्वेश्चन में, आप हमेशा ध्यान रख के चलेंगे, आपका बेनिफिट डेफिनेटली इसी क्वेश्चन से 100% आपको मिलेगा मिलेगा। Next question, question number 5, match the following है भाई, करके देखते हैं यार, मैच द फॉलोइंग तो करेंगे, मजा आएगा करने में। चलो देखते हैं। Stock market indicates, stock market हमारा किस चीज में आता है, किस चीज में आता है? स्टॉक मार्केट आता है हमारा दोस्तों इकोनॉमिकल एनवायरनमेंट, ठीक है, मैच करेंगे बाद में हम टैली कर लेंगे। कस्टम एंड ट्रेडिशन हमारा सोशल एनवायरनमेंट का पार्ट है। हाँ यार, custom and tradition social environment का पार्ट ही होता है। New technique and business operation, ये टेक्नोलॉजिकल एनवायरनमेंट, हाँ यार ये टेक्नोलॉजिकल बिल्कुल सही है। और general stability and peace in a country, general stability और पीस इन अ कंट्री, ये दोस्तों हमारा पॉलिटिकल एनवायरनमेंट का पार्ट है, ठीक है। तो अगर मैं देखूँ ये मेरा फर्स्ट का आंसर है, या अगर मैं लगाऊं तो ये बैठता है आपका, इसमें कौन से वाला ठीक है, आ, ये फोर्थ है, मतलब यहाँ से फोर्थ का आंसर ये आया है, ठीक है, ये सेकंड का ही है, सेकंड सामने लिखा हुआ है, ये थर्ड का ही है, ठीक है, और ये हमारा फर्स्ट वाले का आंसर है, ठीक है, ये फर्स्ट, ओके। तो second, sorry fourth, second, third, first, fourth, second, third, first, मतलब हमारा ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट माना जाएगा भाई, ये वाला हमारा करेक्ट है, बाकी सब सीक्वेंस गलत है, यही ठीक है। बढ़िया था यार, मजा आता है mcq करने में, और अगर मैच द फॉलोइंग बोले हो तो बहुत ही मजा आता है करने में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन को चले, क्वेश्चन नंबर 6। अ, इस क्वेश्चन में आपसे पूछेगा dimension of businessenvironment. Businessenvironment से मैक्सिमम क्वेश्चन में डायमेंशन पूछे जाते हैं और केस स्टडीज में भी डायमेंशन ज़्यादा आते हैं, तो थोड़ा सा आप डायमेंशन पे बहुत ज़्यादा फोकस करके चलना, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और कुछ फीचर्स भी अगर आप याद करके चलेंगे चैप्टर के तो बहुत फायदा मिलेगा आपको, ठीक है। Banking sector reforms have led to many attractive schemes of deposit and lending money. The banks are offering loans at very nominal rate of interest with minimum formalities to be completed. Dimension है दोस्तों, कभी भी बैंकिंग सेक्टर का, ठीक है, या मनी की बात करी जाए किसी क्वेश्चन में, या आपके रेट ऑफ इंटरेस्ट की बात करी जाए क्वेश्चन में, जब भी इस टाइप की फीलिंग आए, मतलब बैंकिंग सेक्टर हमारा इकोनॉमिक का पार्ट है, मनी इकोनॉमी का पार्ट है, इंटरेस्ट रेट इकोनॉमी का पार्ट है। तो ये सबके सब दोस्तों हमेशा इकोनॉमिक एनवायरनमेंट की फेवर में रहेंगे, या आप ध्यान रख के चलेंगे। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन, ऑप्शन नंबर थ्री हमारा करेक्ट आंसर है, हमेशा ध्यान रख के चलेंगे इस क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों आपसे पूछा गया dash is the major element of economic environment. Economic environment major क्या आता है भाई? ओके, देखना पड़ेगा। uh, क्या मेजर पब्लिक डेट है, क्या nature of relationship of a country with foreign country, ये जो फॉरेन कंट्री के रिलेशन होता है दोस्तों ये पॉलिटिकल एनवायरनमेंट का पार्ट होता है। मैं आपको ये बता रहा हूँ कौन किसका है, ये पॉलिटिकल का पार्ट होता है, ठीक है। बर्थ रेट डेथ रेट हमारा जो है दोस्तों वो सोशल का पार्ट है, ठीक है, या आप इसको भी लिटरेसी रेट को भी आप सोशल के साथ लेके चल सकते हैं, ठीक है। जो हमारे इकोनॉमिक का मेन पार्ट है वो दोस्तों वो पब्लिक डेट है। पब्लिक डेट का मतलब जो भी डेट हमारी सरकार के ऊपर है वो सबका सब पब्लिक डेट माना जाता है। तो ये बड़ा ही इंपॉर्टेंट इशू है किसी कंट्री के लिए। अगर किसी के ऊपर या किसी कंट्री में पब्लिक डेट बहुत ज़्यादा है तो उस कंट्री की बोरिंग्स बहुत ज़्यादा होगी और उसमें इन्फ्लेशन आने के चांसेस ऑटोमेटिकली बढ़ जाएंगे। तो हमेशा ध्यान रख के चलना दोस्तों, ये पब्लिक डेट बहुत ही क्रिटिकल इशू है किसी भी कंट्री के लिए, और ये कंट्री के फाइनेंशियल कंडीशन को डिस्कवर करता है या डिस्कवर करके एक तरीके से बताता है कि बोरोइंग्स कितनी लगेगी किसी कंट्री में, और अगर ये बोरोइंग्स हम लोग फॉरेन कंट्री से लेते हैं तो हमारे डूबने के चांसेस या एक तरीके से हमारे नुकसान हो सकते हैं, या सामने वाली कंट्री हमारे ऊपर हावी पड़ सकती है। ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने आ चुका है। It is very difficult to predict the changes of business environment, no one can predict business environment hundred percent accurately. सही बात है। कौन सा फीचर है भाई, कोई नहीं गेस कर सकता यार कल क्या होने वाला है। तो भाई मुझे लगता है businessenvironment बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा, क्या लगता है आप लोगों को, सोचिए एक बारी, क्या businessenvironment अनसर्टेन है, क्या डायनेमिक है, क्या रिलेटिविटी है या कॉम्प्लेक्सिटी है, क्या हो सकता है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर दोस्तों सोच समझ के बताइए इस क्वेश्चन का सही आंसर क्या हो सकता है। इस क्वेश्चन का सही आंसर है दोस्तों हमारे पास अनसर्टेनिटी। businessenvironment बहुत ज़्यादा अनसर्टेन है और businessenvironment की हर एक फैक्टर्स को गैस कर पाना बहुत मुश्किल है, और आप एक्यूरेटली तो कभी गैस ही नहीं कर सकते कि कल क्या होगा क्या नहीं होगा। No one knows what the future is holding for each one of us. कोई नहीं गैस कर सकता भविष्य में या भविष्य क्या लेकर आ रहा है, गैस करना बहुत मुश्किल है, बहुत ज़्यादा मुश्किल है। ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन बनाया आपके सामने आ चुका है दोस्तों, बड़ा सिंपल सा क्वेश्चन है, असर्शन रीजन का क्वेश्चन है। देखते हैं क्या है। Demand for saris may be fairly high in India whereas it may be almost non existent in America. Reason में है business environment consist of numerous interrelated and dynamic condition of forces which arise from different sources. Okay, assertion में जो ये फेयरली हाई वाला एग्जांपल है दोस्तों, ये है रिलेटिविटी का, ठीक है। अगर आप एनसीईआरटी को पढ़े हुए हैं अच्छे से तो ये हमारा रिलेटिविटी वाले केस में एग्जांपल है, ठीक है। जबकि ये जो इंटर रिलेटेड है ये हमारा इंटर रिलेटेडनेस का एग्जांपल है, या ये इंटर रिलेटेडनेस के एग्जांपल की या एक्सप्लेनेशन आपको दे रखी है इसकी इंटर रिलेटेडनेस की। तो असर्शन में कुछ अलग है, रीजन में कुछ अलग है, ठीक है। और बात तो दोनों ठीक लिखी गई है भाई, बात तो बिल्कुल ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन में हमारा बातें दोनों ठीक है, लेकिन ये अलग-अलग फैक्टर्स को एक्सप्लेन कर रहे हैं, तो ऑप्शन नंबर टू करेक्ट माना जाएगा। लिंक नहीं है इनका बिल्कुल भी आपस में, तो ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल करेक्ट है। आंसर आएगा ऑप्शन नंबर टू कि असर्शन रीजन दोनों ठीक है, लेकिन करेक्ट एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है, रीजन जो है वो असर्शन को सही से एक्सप्लेन नहीं कर पा रहा है। ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों। क्वेश्चन नंबर टेन आपके सामने फिर आ चुका है, ठीक है। Turbulent market condition, less brand loyalty, company division and sub division of market are just few of the images that describe business environment. ठीक है यार, businessenvironment है, मार्केट कंडीशन बहुत टफ है, ब्रांड लॉयल्टी को कुछ नहीं पता, कंपनी डिवाइड होती है, सब डिवीजन होता है, ठीक है। कुछ चीजें हैं तो बहुत छोटी सी चीजें हैं जो businessenvironment के अंदर आती है। Business environment is too much dynamic and constitute of so many things which affect the nature of a business and its operations. तो भाई बहुत सारे फैक्टर है जो बिजनेस की बैंड पे जा सकते हैं। रीजन में business environment is getting dynamic where changes are taking place at a slow pace. Slow pace पे डायनामिक तो कहता है कि businessenvironment की पेस बहुत रफ्तार वाली है और चेंजेस बहुत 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 फास्ट तरीके से आते हैं। ये कह रहा है स्लो पेस। यार ये रीजन तो गलत है बिल्कुल ही, असर्शन तो फिर भी ठीक था, रीजन बिल्कुल गलत है, तो असर्शन ट्रू है, रीजन फॉल्स है। ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट माना जाएगा भाई। ये स्लो पेस वाली बात गलत है, businessenvironment डायनामिक है और उसके अंदर चेंज बहुत रफ्तार से आता है, हल्की रफ्तार नहीं है, बहुत तेज रफ्तार है, हमेशा ध्यान रख के चलेंगे। Next question, question number eleven, economic reforms कब आए थे भाई, कब आए थे, कब आए थे, कब आए थे? इकोनॉमिक सबको पता है यार, जुलाई नाइनटीन नाइनटी वन, ठीक है। इसको हम लोग न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी एनईपी नाइनटीन नाइनटी वन कहते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आप लोग इसके बारे में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। इसके थ्री मेन एलिमेंट थे, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन एंड ग्लोबलाइजेशन, ये आप लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, ध्यान रख के चलेंगे। Next question, which of following is not a part of economic. अभी बताया मैंने, लिबरलाइजेशन है, प्राइवेटाइजेशन है, ग्लोबलाइजेशन तीनों है, लेकिन ये सेंट्रलाइजेशन नहीं है। तो जो नॉट है वो सेंट्रलाइजेशन है, सेंट्रलाइजेशन इसका पार्ट ही नहीं है, हमें पता है तीन है, एलपीजी है, हमें पता है इस बात का। Next question, question number thirteen, Ford Fiesta gained success in France later as it kept its eye on the business environment and adapted to it. भाई बहुत अच्छे से नजर बनाए रखी businessenvironment पर, और उसके बाद फाइनली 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 इसने सक्सेस अचीव करी। तो क्या है ये? तो ये है दोस्तों हमारा help to identify threats and early warning signal. इसका मतलब है अगर आप चाहते हैं कि आप businessenvironment को अडेप्ट करें तो पहले क्या-क्या नुकसान हो सकते हैं, क्या-क्या प्रॉब्लम आ सकती है, इसको आइडेंटिफाई करो और उसके अकॉर्डिंग अगर आप चलते हैं तो आपको फायदा ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है। हमेशा ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों इस बात को। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, आप हमेशा ध्यान रख के चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following pair is incorrectly match. कौन सा करेक्ट नहीं है? हाई लिटरेसी है, सोशल एनवायरनमेंट, ये तो ठीक है यार, बिल्कुल करेक्ट पेयर है। डिमोनेटाइजेशन इकोनॉमिक एनवायरनमेंट बिल्कुल ठीक है यार।
Statutory labelling of product political environment, ये तो लीगल एनवायरनमेंट है। स्टैचुरी लेबलिंग प्रोडक्ट दोस्तों ये लीगल एनवायरनमेंट होती है। स्टैचुरी लेबलिंग का मतलब आपने देखा होगा सिगरेट के ऐड के ऊपर, ठीक है, वो हमेशा टोबैको से रिलेटेड एक फोटो बनी होती है, आपने देखा है बहुत ही खराब सी, तो वो स्टैचुरी वार्निंग है जो कि कंपलसरी है देनी, दैट इज स्टैचुरी वार्निंग है और ये कंपलसरी होती है देनी। तो ये ऐसा लीगल एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग, मतलब कोर्ट ने कहा है कि भैया देनी है तो देनी है, कुछ नहीं कर सकते। ट्रेडिंग प्रोसीजर लीगल एनवायरनमेंट है, क्या ट्रेडिंग प्रोसीजर हमारा लीगल एनवायरनमेंट है? ट्रेडिंग प्रोसीजर लीगल एनवायरनमेंट, हाँ यार ट्रेडिंग प्रोसीजर लीगल एनवायरनमेंट है। ट्रेडिंग प्रोसीजर आपको जानते हैं कि आपको एस ओ पी ई एस को फॉलो करना पड़ेगा। ये भी कोर्ट का ही ऑर्डर है कि भैया आपको टी प्लस टू सेटलमेंट करनी है या टी प्लस फोर सेटलमेंट करनी है। कोर्ट के जो डिसीजन है आपको मानने पड़ेंगे, आप मना नहीं कर सकते। तो कोर्ट डिसाइड करती है क्या सही है और क्या गलत है, हमेशा ध्यान रख के चलेंगे। इसलिए ऑप्शन नंबर थ्री हमारा करेक्ट माना जाएगा इस क्वेश्चन में। Next question, question number fifteen, the re establishment of a project of nano car in Gujarat was due to, ये है दोस्तों पॉलिटिकल एनवायरनमेंट। तो जो नैनो का प्रोजेक्ट दोबारा से री एस्टैब्लिश हुआ था गुजरात में, ये पॉलिटिकल एनवायरनमेंट की वजह से हुआ था। आप हमेशा ध्यान रख के चलेंगे, ये एग्जाम्पल में मेंशन करेंगे एनसीईआरटी में भी ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों। Next question, question number sixteen, reducing the role of government and encourage private participation. क्या ये लिबरलाइजेशन है, क्या ये प्राइवेटाइजेशन है, क्या ये ग्लोबलाइजेशन है, क्या ये नन ऑफ these है? इसका आंसर दोस्तों आप लोग देंगे मुझे। जब हम लोग गवर्नमेंट का रोल रिड्यूस करते हैं और प्राइवेट सेक्टर के रोल को बढ़ाते हैं तो क्या होता है इसका सही आंसर, ये आप लोगों को देना है। तो आप बताएंगे इसका आंसर लिबरलाइजेशन है, प्राइवेटाइजेशन है, ग्लोबलाइजेशन है, नन ऑफ these है। सो ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों के लिए छोड़ दिया है। सिक्सटीन का जो भी आंसर होगा वो आपको मिलेगा कहाँ पे, कमेंट सेक्शन में। तो मैं देखना चाहता हूँ कितने व्यूअर्स हमारे एक्टिव हैं और वो इस क्वेश्चन का सही आंसर देंगे कमेंट सेक्शन में। मुझे पूरी उम्मीद है आप लोग जरूर सही आंसर देंगे इस क्वेश्चन का दोस्तों comment section. Next question, question number seventeen, इसमें आपको डायमेंशन पहचानना है कौन सा है। At the time of Holi, a large number of manufacturing firms get involved in making colors which are used in celebration of this color festival. दोस्तों जहां पर भी किसी फेस्टिवल का जिक्र हो तो हमेशा वहां पे आंसर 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 हमेशा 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 सोशल एनवायरनमेंट में आता है। सोशल एनवायरनमेंट इन सारे फैक्टर्स को कंस्टिट्यूट करता है जिसमें आपके कस्टम, ट्रेडिशंस, फेस्टिवल्स, ये सारी चीज़ें आती हैं। अगर आप हमेशा ध्यान रख के चलेंगे तो आपको बेनिफिट बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो जहाँ पर भी कोई भी कस्टम, ट्रेडिशन, फेस्टिवल आ रहा हो वहाँ हमेशा आंसर सोशल एनवायरनमेंट के फेवर में रहेगा, हमेशा ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों आप लोग। Next question, question number eighteen, under dash the Reserve Bank keep control on the money supply in order to achieve the objective of general economic policy. क्या है ये क्वेश्चन नंबर एटीन, क्या है इसका सही आंसर? किसके अंडर जो बैंक है वो कंट्रोल रखता है मनी सप्लाई पे ताकि ऑब्जेक्टिव जनरल इकोनॉमिक पॉलिसी का मेंटेन हो पाए। तो क्या है एटीन का बिल्कुल सही आंसर दोस्तों? जब भी किसी भी उसमें आरबीआई मनी सप्लाई को कंट्रोल करने की कोशिश करे, ठीक है, और रिजर्व बैंक कंट्रोल रखे मनी सप्लाई के ऊपर, तो दोस्तों ये हमेशा मॉनेटरी पॉलिसी को रिप्रेजेंट करेगा।
क्योंकि मनी सप्लाई को कंट्रोल करने की सारी जिम्मेदारी मॉनेटरी पॉलिसी की है। और ये बहुत ही सिंपल सा आंसर है, इकोनॉमिक्स में भी इसका जिक्र होता है, आप ध्यान रख के चलेंगे याद से। ये हमारा मनी एंड बैंकिंग चैप्टर के अंदर भी इस बात का जिक्र है। Next, the impact of demonetisation, impact बताना है। कैश ट्रांजेक्शन कम होगी, हाँ। बैंक डिपॉजिट बढ़ गया, हाँ। इनकम टैक्स कलेक्शन बढ़ गया, हाँ। ऑल ऑफ दीज, हाँ यार यही बैठेगा फिर तो, सारे ठीक है, तो फिर all of these. Next question, last question दोस्तों हमारा question 20, dash is concerned with the withdrawal of state from an industry और सेक्टर्स पार्शियली और फुली। भाई ऐसी स्टेट जिसमें मैं इंडस्ट्री या सेक्टर को या सरकार इंडस्ट्री या सेक्टर में से अपना कंसर्न या अपना विड्रॉल कर लेती है, हटा लेती है, अपना हाथ पीछे खींच लेती है, क्या आंसर है, क्या कहते हैं उसको हम लोग? उसको कहते हैं दोस्तों हम लोग प्राइवेटाइजेशन। तो प्राइवेटाइजेशन प्रोसेस जिसमें सरकार प्राइवेट सेक्टर को प्रमोट करती है और अपनी इंडस्ट्रीज जो पहले सरकार के अंडर थी उन सबको विड्रॉल कर लेती है, इसको दोस्तों हमेशा हम क्या के चलते हैं, प्राइवेटाइजेशन। हमेशा आप ध्यान रख के चलेंगे, ये हमेशा हमारा प्राइवेटाइजेशन को रिप्रेजेंट करके चलेगा, हमेशा ध्यान रख के चलेंगे दोस्तों। आप लोग प्लीज वन टू वन क्लासेस की ऐप को जल्दी से डाउनलोड कर लीजिए प्ले स्टोर से, ताकि आप बहुत सारे mcq प्रैक्टिस कर पाएं जो कि आपकी अकाउंटेंसी पर बेस्ड होंगे, Business Studies पर बेस्ड होंगे और हाँ इकोनॉमिक्स पर भी बेस्ड होने वाले हैं दोस्तों। तो ये गोल्डन चांस आपको बिल्कुल मिस नहीं करना, जल्दी से अभी प्ले स्टोर पे जाइए और वन टू वन क्लासेस के ऐप को अभी डाउनलोड करिए दोस्तों। आपका अपना यूट्यूब चैनल one to one classes आपकी सेवा में हमेशा आपके लिए, आपके लिए।